प्रदर्शन जारी किया है जनपत संबल में भारतिय किसान यूनियन के पदाधिकारियों द्वारा 21 जनवरी को दिये गए जिलाधिकारी को ग्यापन पर सुनवाई ना होने के कारण आज बहजोई मंडी से शांती रूप से रोडशो करते हुए कलेक्टर सभागार पहुँचे जहां पर ग्यापन में दी गई मांगो को लेकर प्रदर्शन किया उनका कहना है कि विदुत उभोकता पर खपत से ज्यादा बिलाना रजपुरा शुगर मिल पर किसानों का गन्ने को न खरीदना और गन्ना माफिया द्वारा गन्ना को खरीदना एवन चकबंदी को लेकर के विवादित मामले का निप्टारा समय पर न करना साथ ही आवारा पशवों के द्वारा खेती तबा होने पर रोक न लगाने के लिए मुखे मांगो को दर्शाया गया था जिस पर आज किसान यूनियन का धरना प्रदर्शन अनिश्चित कालीन के लिए जारी कर दिया गया है और प्रदेश उपाद्यक्ष विजेंदर सिंग यादव का कहना है कि यदि हमारे ग्यापन पर भी एक गए मांगो पर सुनवाई नहीं की जाती है तो क्रम बद्द लगातार धरना प्रदर्शन जारी रहेगा और आरपार की लड़ाई के लिए हम सदैव तयार है जो आज आप धरना पर दर्शन कर रहे हैं क्या करेंगे इसकर रहे हैं हमारे कसानों का जीन हरम कर दिया है तहीं है कि बैद पट्ते दार हैं हमारे को चद्धार यह तहीं मनवानी है कि पक दरनी इंगेतर यासा नहीं तहस्तार है पैसा नहीं की नाम पर इतनी लूटे अ फुली इस वो भी था सब्सक्राइब और दूसरी सब सबढ़ी एक और रजपरा है असमोली मिल है यह मिलों ने क्या अपना आया है कि अपना च्छित्र का गन्ना ने फिरी बिल्कुल आज हमारे लोग वेटें उनका 16-16 महीने गन्ना होगा मांसुली गन्ना बाहर से गन्ना ला रही है क्या करें कहा आपादाओं कर दो सोल्य महीने गन्ना होगा कहा जाए बोत है यह मांगा है हमारी उनका छेत्री गन्ना खरीदा जाए और जो बिल्ली के मीटर जो है कमाम मीटर ठोंक दिये घर जा जाए जितने का आदमी का किसान का मता में उतने कभी ला रहा है वह बिली भाह खुली लू यहानी सुकार है